वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स नमस्कार जनसत्ता में आपका स्वागत है देश के दस राजियों की 54 विधान सभा सीटों पर उपचुनाव के नतीजे भी रोमान चक बन चुके हैं विगिंती सुभा आठ बजे से शुरू हो गई है नतीजे तै करेंगे कि मध्यपरदेश में शिवराज सिंग चोहान की सरकार बचेगी या कमलनात की सरकार आएगी शुरुवादी रुजहानों में 18 सीटों पर बीजेपी और 8 सीटों पर कॉंग्रेस आगे चल रही है मध्यपरदेश विधान सभा में कुल 230 सीटे हैं 229 सीटों के हिसाब से बहुमत का आकड़ा 115 रहेगा बीजेपी के पास अभी 107 विधायक हैं दूसरी तरफ कॉंग्रेस के पास 87 विधायक हैं उत्तर परदेश की साथ विधान सभा सीटों के नतीजे भी आज ही आएंगे भी गिंती शुरू हो गई है एक्जिट पॉल के आकड़ों के मताबेक फिरोजाबाद की टुंडला अमरोह की नोगावां कानपुर नगर की घाटमपुर उन्नाव की बांगरमव जौनपुर की मलहानी और देवरिया सदर के साथ साथ बुलंद शहर सीट पर जबकि अमरोह की नोगावां और जौनपुर की मलहानी सीट पर सपा आगे चल रही है। उप्चुनाव के नतीजों की हर खबर के लिए देखते रहिए जनसत्ता.com कर दो हुआ है। झाल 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 झाल